नमस्कार दोस्तों, आप सबका AstroEdify पर हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे सूर्य और गुरु जब साथ में युति में है, योग बनाते, कंजंक्शन में है कुंडली में, तो उनके किस प्रकार के सामान्य परिणाम देखने मिलते हैं। ये योग ज्योतिष में बहुत ही अच्छा योग माना गया है। यहाँ पे हम बहुत अच्छे परिणाम जो सूर्य गुरु साथ बैठने पर देते हैं उनकी चर्चा तो करेंगे ही, और अगर किसी तरीके के खराब परिणाम भी इनके द्वारा दिखते हैं तो वो क्या होते हैं और उनके उपाय क्या हैं उनके बारे में भी जानेंगे। तो आइए अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं। यदि आप मुझसे कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो ऊपर दिए हुए वेबसाइट पर जा सकते हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। तो हम बात कर रहे हैं सूर्य और गुरु जब साथ में युति में हैं, योग में हैं, कंजंक्शन में हैं, तो ये किस प्रकार के परिणाम देते हैं। सबसे पहली बात तो देखें कि सूर्य और गुरु आपस में मित्र हैं, और जब भी दो मित्र ग्रह साथ में होते हैं योग में तो ये एक अच्छी बात मानी गई है कि ये दोनों एक दूसरे के गुणों को बढ़ाते हैं। अब वो कोई भी हो सकते हैं, यहाँ सूर्य गुरु की बात हो रही है, मान लीजिए शुक्र शनि हैं, शुक्र बुध हैं, ये भी आपस में मित्र हैं, चंद्र मंगल हैं, ये भी मित्र हैं। तो यहाँ पे जब भी मित्र ग्रह आपस में बैठते हैं तो एक दूसरे के, एक दूसरे को सपोर्ट देते हैं और एक दूसरे के गुणों में इजाफा करते हैं, वृद्धि करते हैं। तो यहाँ पे पहली बात करेंगे कि सूर्य गुरु जो हैं साथ में यदि है तो उनके सामान्य परिणाम क्या हो सकते हैं, अच्छे परिणामों की पहली बात करेंगे। और आ, अगर कोई अशुभ जो है योग बनते हैं, दोष बनते हैं, तो वहाँ पे क्या नकारात्मक पक्ष इनका दिखता है उसके बारे में बात करेंगे। तो पहले देखते हैं कि देखिए सूर्य को प्रकाश का कारक माना गया है, सूर्य मीन्स लाइट, और गुरु का मतलब होता है, गुरु कई चीज़ें हैं, गुरु जीवात्मा का ग्रह है, यानी कि जो हमारे भीतर एक जीव है, प्राण जिसको कहते हैं, वो गुरु है। इसके अलावा बृहस्पति धर्म का कारक माना गया है, तो धर्म का अर्थ सिर्फ रिलीजन से नहीं है, धर्म का अर्थ हमारे भीतर के नैतिक मूल्य है, आदर्शवादिता है, हमारे जो एक कर्तव्यनिष्ठता है, सही गलत की पहचान है, वो गुरु है, धर्म। इसके अलावा गुरु जो है वो भाग्य का कारक माना गया है, आ, संतान का कारक माना गया है। बृहस्पति जो है वो धन वित्त का कारक माना गया है। तो बृहस्पति जो है वो कई चीज़ों के लिए बड़ा महत्वपूर्ण ग्रह बनता है, और सूर्य के साथ यदि बैठे तो देखिए सूर्य और गुरु ये दो ऐसे ग्रह हैं ज्योतिष में जो किसी के साथ भी बैठते हैं तो उन दूसरे ग्रहों की जो गुण होते हैं उनमें बढ़ावा देने लगते हैं। सिंपल सा रीज़न है, क्योंकि सूर्य क्या होता है, लाइट, प्रकाश। तो लाइट का काम क्या है, प्रकाश का काम है हर चीज़ को रोशन करना, हर चीज़ को अंधेरे को दूर करना। तो जो भी ग्रह सूर्य के साथ बैठता है उसके गुणों में वृद्धि होने लग जाती है। तो वो जिस चीज़ का कंट्रोलर होगा, जिस चीज़ को दिखाएगा कुंडली में, या जिस चीज़ का इनहेरेंट कारक है, नेचुरल कारक है, उसके तत्वों में बढ़ावा आने लग जाता है सूर्य के साथ बैठने पर। ऐसे ही गुरु के साथ क्या होता है, गुरु एक्सपेंशन का ग्रह है, तो यानी धीरे धीरे राहु और गुरु दो ऐसे ग्रह जो कि बढ़ोतरी को दिखाते हैं, फैलाव को दिखाते हैं, एक्सपेंशन। अब फ़र्क बस ये होता है कि राहु बहुत शीघ्र जो है फैलाव दिखाता है, सडन एक्सपेंशन है, और गुरु जो है वो धीमी रफ्तार से होने वाला एक फैलाव उसको दिखाता है। तो यहाँ पे सूर्य गुरु जब साथ में हो तो पहले आपको ये देखना है कि जिस भी भाव में वो बैठे हैं और जिस ग्रह की, जिस राशि में बैठे हैं, वहाँ के पहले तो गुणों में बढ़ावा आने लग जाएगा। तो जो भाव जिसमें वो बैठे और जिस राशि में वो बैठे उसके जो चीज़ें वो दिखाते हैं, उसको जो कंट्रोल करते हैं, संबोधित करते हैं, उनमें बढ़ावा आने लग जाएगा। तो मान लीजिए दसवें भाव में बैठे तो दसवां भाव क्या है? कर्म स्थान है, करियर का है, पावर, अथॉरिटी, रेपुटेशन का है। तो सूर्य गुरु मान लीजिए दसवें में बैठे तो ये व्यक्ति को महत्वाकांक्षी स्वभाव देने लग जाएंगे। जीवन में एक ऐसी आकांक्षा पैदा करेंगे कि हमारा एक अच्छा मुकाम हो, एक अच्छी एक स्थिति प्राप्त हो, पद हो, प्रतिष्ठा हो, यश हो, और वो चीज़ें जीवन में हासिल भी कराता है। करियर के लिए करियर ओरिएंटेड बना सकता है, करियर को आगे बढ़ाने के लिए व्यक्ति को प्रेरित करता है, मेहनत कराता है और व्यक्ति को फाइनली सफल बनाता है। तो ये दसवें भाव में यानी कि उस तरफ जो गुण हैं, उस तरफ जो चीज़ें हैं, वो ज़्यादा फोकस अटेंशन बनने लग जाएंगी, वहाँ पे ज़्यादा उभार और जो हमने बात कहा कि एक, एक ब्राइट एक्सपेंशन उस भाव में, उस राशि में देखने मिलने लग जाएगा। तो यहाँ पे सिंपल सा रूल ये लगाइए कि जिस भी राशि में ये ग्रह बैठे हैं उसका जो स्वामी ग्रह है उसके तत्वों में बढ़ावा आने लग जाता है। तो सूर्य गुरु अगर इकट्ठे हैं किसी ना किसी राशि में तो होंगे ही, तो जिस राशि में बैठे हैं उस ग्रह के उस उस राशि के स्वामी ग्रह को देखें और उसके तत्वों से जुड़ी हुई जो चीज़ें हैं उनमें पर्सनालिटी में एक्सपेंशन आने लग जाएगा। क्योंकि भाई देखो, सूर्य आपकी पर्सनालिटी का भी ग्रह है। सूर्य जहाँ बैठता है वो हमारा ईगो है। ईगो यानी कि आइडेंटिफिकेशन, हम अपने आप को क्या समझते हैं वो है। तो अब मान लीजिए बुध की राशि में बैठे तो बुध के तत्व बढ़ने लग जाएंगे, जैसे कि भाई बुद्धि, मेधा, चतुराई, भाषा शैली, लेखन और एक पढ़ने लिखने की अच्छी क्षमता, क्यूरियोसिटी, जिज्ञासा, ज्ञान के प्रति आकर्षण और काफ़ी चीज़ों को जानने की चेष्टा, ये सब बढ़ने लग जाता है। तो बुध की राशि में बैठे तो इस तरीके के बुध वाले जो गुण हैं वो बढ़ने लग जाएंगे। मान लीजिए भाई मंगल की राशि में बैठे तो यहाँ क्या होगा, व्यक्ति जो है काफ़ी एक महत्वाकांक्षी स्वभाव रखने के साथ साथ धर्म का पालन करने वाले बनने लग जाता है और विल पावर होती है, डेडिकेशन होता है, कर्तव्यनिष्ठता होती है, काम को पकड़ते हैं तो उसे पूरा अंजाम तक लेके जाते हैं, सिंसियरिटी है, कॉम्पिटिटिव स्पिरिट है, ये चीज़ें जो है मंगल वाली वो बढ़ने लग जाती हैं। एक अथॉरिटेटिव, डोमिनेटिंग, कॉन्फिडेंट पर्सनालिटी है वो दिखने लग जाएगी। अब ये दोनों इकट्ठे होंगे तो सबसे पहले जो कॉमन रिजल्ट्स देखने मिल सकते हैं, ये अच्छे हैं तो क्या होगा, तो अच्छे से मेरा पर्याय है मित्रवत राशियों में है और केंद्र या त्रिकोण में बैठे हैं, राजयोग धनयोग बना देते हैं, जिस ग्रह की राशि में बैठे वो कुंडली में मजबूत स्थिति में है, चंद्रमा और लग्नेश मजबूत होने चाहिए। तो ये जितनी भी कंडीशन सेटिस्फाई होती चली जाएंगी उतना सूर्य गुरु अच्छे रिजल्ट देंगे। तो अब यहाँ पे पहले क्या होता है कि भाई ये व्यक्ति के भीतर महत्वाकांक्षी स्वभाव देते हैं कि हमारे व्यक्ति सोचता है कि भाई मैं किसी भी परिवार से आता हूँ उससे फ़र्क नहीं पड़ता, मेरी अपनी कोई पहचान हो, मेरी अपनी कोई एक एक उपलब्धि हो, उसको ये देता है। एक ऐसा स्वभाव, जिज्ञासु स्वभाव पैदा कराता है कि भाई सीखने, समझने, जानने की एक जिज्ञासा चीज़ों को, लोगों को, अपने बारे में क्यूरियोसिटी जिसे कहें बढ़ाता है, इंडिपेंडेंट नेचर बढ़ाता है, आशावादी स्वभाव प्रदान करता है कि व्यक्ति विकट से विकट परिस्थितियों में भी कहीं ना कहीं बुद्धि का उपयोग करके अपने भीतर जो एक आशावादी स्वभाव है उसके चलते रास्ते निकाल लेते हैं। तो ये एक ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच है। फिर धर्म का पक्ष बढ़ा देगा, इसके लिए नवे भाव और शनि को जरूर देखेंगे, चंद्र को देखेंगे। पर सूर्य गुरु क्या है, धर्म का आचरण बढ़ना चाहिए। तो अच्छे हैं तो धर्म का आचरण से अर्थ यह है कि व्यक्ति के भीतर मॉरल्स, नैतिक मूल्य है, आदर्शवादिता है, सही गलत का भेद है और सही सन्मार्ग पर चलने की आदत है। अच्छी आदतें देता है, बुरी आदतें नहीं देता है। इसके अलावा कर्तव्यनिष्ठता है, अपने दायित्वों जिम्मेदारियों को उठाने का एक स्वभाव है, मुंह चुरा के भागने वाली आदत नहीं होती। तो morals, values, principles, ethics, duty, commitment, responsible approach सब देने लग जाएगा। ये व्यक्ति को वैसे भी धार्मिक स्वभाव देता है कि कोई जिस भी धर्म, जाति, संप्रदाय, मेनली जिस धर्म से आप आते हैं उस तरफ एक ईश्वर के प्रति, गुरु मतलब भगवान, ईश्वर, सूर्य मतलब आत्मा। तो यहाँ पे परिस्थिति क्या है कि भाई व्यक्ति के भीतर एक रिलीजियस अप्रोच है, स्पिरिचुअल अप्रोच है, वो भी देता है। अब ये रिलीजियस तो आसानी से बना सकता है व्यक्ति को, स्पिरिचुअल होगा नहीं होगा इसके लिए बाकी ग्रह भी देखने पड़ते हैं। पर यहाँ पे क्या है कि एक ईश्वर के प्रति, धर्म के प्रति, अपनी संस्कृति, सभ्यता, परंपराओं के प्रति व्यक्ति का एक आदर भाव है, उसे पालन करता है, सूडो मॉडर्न बनने के चक्कर में उसे छोड़ता नहीं है। तो यहाँ पे ये एक अप्रोच आती है। इसके अलावा स्ट्रॉन्ग वैल्यूज़ और बिलीफ सिस्टम है कि जिस चीज़ में हमारा यकीन है, जिस एक पर्सनालिटी के हम इंसान हैं, उसको आसानी से लोगों के बहकावे में आ करके बदलते नहीं फिरते हैं कि किसी ने कुछ कह दिया तो नहीं चलो ये गलत है, हम मैं ठीक कर लेते हैं। ये जो चीज़ है ये खराब चीज़ नहीं दिखाई देती। तो strong values and belief system कि आप कुसंगति अगर है भी तो व्यक्ति उससे आसानी से प्रभावित नहीं होता। इसके अलावा इंटेलिजेंस अच्छी देगा, क्योंकि गुरु अल्टीमेटली ज्ञान और बुद्धि का ग्रह है, और बुद्धि इसके लिए अगर अच्छा है तो और ज़्यादा होगा। तो यहाँ पे क्या है कि भाई बुद्धि की स्थिति अच्छी होती है, इंटेलिजेंस लेवल्स अच्छे होते हैं, सीखने समझने लर्निंग कैपेसिटी जिसे कहते हैं बढ़िया होती है, याददाश्त मजबूत होती है, आसानी से और लंबे समय तक चीज़ें याद रहती हैं। इस बुद्ध को भी ज़रूर देखेंगे इसमें।
एजुकेशन के लिए बहुत अच्छा होता है, फॉर्मल एजुकेशन के लिए भी, और मल्टीपल सब्जेक्ट्स में इंटरेस्ट देता है। ये नहीं कि आपने जिसमें डिग्री की है उसी में, डिग्री तो जिसमें होती है उसके अतिरिक्त भी कई विषयों में व्यक्ति का विषयों में, कलाओं में रुझान देता है, ज्ञान भी दे सकता है। ये कुंडली पे डिपेंड करेगा। इसके अलावा गहरी सोच है, सोचने समझने की एक क्षमता बहुत अच्छी होती है जिसमें ठहराव होता है, गहराई होती है, और व्यक्ति समय के साथ मतलब अपनी उम्र से जल्दी मेंटली मैच्योर होते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो एक आ, जो मैंने कहा इंटेलिजेंस लेवल्स हैं, नॉलेज लेवल्स हैं, वो व्यक्ति की सहायता करते हैं। क्या आप अपनी उम्र से, औसत उम्र से एक ऊपर मानसिक स्तर रखते हैं, तो वो जो चीज़ है वो इससे देखने मिल सकती है। इसके अलावा विस्डम, ज्ञान जिसे कहते हैं, नॉलेज तो आती है विद्या, वो भी देता है, पर विस्डम हर किसी के पास नहीं होता है। पढ़े लिखे लोग बहुत हो सकते हैं, अकलमंद हो ये जरूरी नहीं है। तो यहाँ पे जो ज्ञान है वह जो चीज़ है वो भी बृहस्पति ज्ञान का ग्रह है, तो वह भी प्रदान करता है कि अनुभवों के साथ हमने जो आज तक सीखा समझा उसमें अपनी हमने क्या सोच बनाई, ओरिजिनल थॉट तुमने क्या क्रिएट किया, वो विजडम। इसके अलावा अगर सूर्य गुरु मजबूत है तो ये व्यक्ति को विनम्र स्वभाव देंगे, यह बताएंगे कि ज्ञान अनंत होता है, सीखना जीवन पर्यंत और जन्मों जन्मों तक भी करते रहो तो भी खत्म नहीं होगा, ये एहसास देते हैं। तो ये व्यक्ति के भीतर विनम्रता का स्वभाव होगा, ये अच्छे सूर्य गुरु की निशानी है। पर यदि यह खराब हो जाते तो वहां पे ज्ञान के कारण अहंकार आने लग जाता है कि नहीं मुझे तो बहुत आता है, लोगों से ज़्यादा जानता हूँ, बाकी दुनिया तो मेरे आगे नीचे है, उतनी जो है एक इंटेलिजेंट नहीं। तो वो जो चीज़ आती है वो खराब सूर्य गुरु का लक्षण है। अच्छे सूर्य गुरु हैं तो वो कभी भी आपको अपने ज्ञान के ऊपर अहंकार नहीं कराते, वो हमेशा एहसास कराते हैं कि भाई सीखने समझने के लिए जीवन भी पूरा भी निकल जाए तो भी कम पड़ता है। तो वो एक हम्बलनेस वो भी देखने मिलती है। और यहाँ पे राजसिक तत्व जो होते हैं वो बढ़ाते हैं ये ग्रह, क्योंकि सूर्य और गुरु देखिए सत्व और रजस के ग्रह माने गए हैं, तो सत, सात्विक तत्व भी देंगे और राजसिक तत्व भी देंगे। तो सात्विक तत्व में धर्म का आचरण अभी जैसे बोला वो आ जाता है। राजसिक तत्व में क्या होता है कि व्यक्ति जो है भाई आ, कहीं ना कहीं जो एक स्वाभिमान हो तो सबके अंदर होना चाहिए, वो चीज़ तो ये देते हैं कि सेल्फ रिस्पेक्ट व्यक्ति को प्यारी होगी, डिग्निटी इंपॉर्टेंट होगी, और जो भी चीज़ सीखे समझेंगे उसके ऊपर थोड़ा बहुत गुमान होता है, पर बहुत ही एक्सीलेंट होंगे तो बिल्कुल भी नहीं होगा। पर यहाँ पे जब राजसिक तत्व बढ़ जाता है तो क्या होगा, ज्ञान के ऊपर, परिवार के ऊपर, जिस संस्कृति, सभ्यता, धर्म, देश, जाति जिससे भी आप आते हैं उसके ऊपर अहंकार आता है कि भाई मैं हिंदू हूँ तो मैं फलाने जाति का हूँ, मैं इस कुल का हूँ, मेरे पिताजी मेरे दादाजी ऐसे ऐसे बहुत बड़े लोग रहे हैं। ये जो चीज़ें हैं इसके ऊपर अत्यधिक गर्व हो जाना, थोड़ा वैसे गर्व होना अच्छी बात है, पर अत्यधिक गर्व कि भाई आप खुद कौन हैं, ये तो चलिए आपको विरासत में मिली चीज़ें, who are you in essence, वो चीज़ अगर छूट रही है तो ये खराब सूर्य गुरु हो जाएगा। तो यहाँ पे थोड़ा बहुत गौरवान्वित महसूस करना ये एक अच्छी बात रहती है, पर राजसिक तत्व जब अधिक होता है तो ये कहीं ना कहीं व्यक्ति के अंदर दोनों चीज़ें डालेगा कि भाई हम जिस विरासत से आ रहे हैं उसको और आगे बढ़ाएं, और उस विरासत के ऊपर भी व्यक्ति को गौरव होता है और उस विरासत को आगे बढ़ाने के लिए वो प्रतिबद्ध हो, वो भी चीज़ आती है। तो ये जो पक्ष है यहाँ पे एम्बिशंस बढ़ा देगा। राजस में क्या होता है कि महत्वाकांक्षाएं चरम सीमा की हो जाती हैं, और महत्वाकांक्षा किसकी होगी? Power, authority, name, respect, fame, position. पैसा इतना मैटर नहीं करेगा। सूर्य गुरु बहुत ज़्यादा लालची स्वभाव नहीं दे सकता कि आ, आ, पैसों को लेकर के कि भाई मेरे पास बहुत अंधा पैसा हो, बहुत बिलियनियर ट्रिलियनियर बनूं, उसके लिए भूख कम होती है। पैसा इंपॉर्टेंट है, मेन भूख होती है पावर की, पोजीशन की, नाम की, प्रसिद्धि की, प्रतिष्ठा की, इनकी भूख ज़्यादा होगी। तो ये जो चीज़ है ये आती है, ये राजसिक तत्व है। इसके अलावा रजस में ये व्यक्ति के भीतर क्या देगा? डिसीजन मेकिंग अच्छी देता है, लीडरशिप, नेतृत्व क्षमता अच्छी देता है, मैनेजमेंट स्किल्स अच्छी देता है। इसी कारणवश ये योग जो है सरकारी नौकरियों सेवाओं के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। हर प्रकार की गवर्नमेंट जॉब्स सर्विसेज से देख सकते हैं। किसी प्रकार के प्रशासन प्रबंधन संबंधी जो नौकरियां हैं, काम है, इससे देख सकते हैं। मैनेजमेंट, एडमिनिस्ट्रेशन, लीडरशिप रोल्स हर इंडस्ट्री में पॉसिबल है। कानून है, न्याय व्यवस्था है, पत्रकारिता है, राजनीति है, लेखन है, प्रकाशन संस्करण है, वित्तीय कोई भी क्षेत्र है, banking, financial service, insurance, accounts, tax, धन संबंधी क्षेत्र, यहाँ तक कि इकोनॉमिक्स जो है वो भी इससे देख सकते हैं। और मेडिसिन और लाइफ साइंस का जो फील्ड है हेल्थ केयर का, वो इससे देखा जा सकता है। ज्वेलरी, क्योंकि ये दोनों सोने को दिखाते हैं तो ज्वेलरी का इंडस्ट्री है उससे देखा जा सकता है। और कोई भी जो धार्मिक कार्यों या संस्थाओं से जुड़े लोग हैं वो इससे देखे जा सकते हैं। कंसल्टिंग के काम है, ज्योतिष है, फिलॉसफी है, उसके लिए ये योग बहुत अच्छा माना जाता है। और सूर्य गुरु देखिए भौतिक और आध्यात्मिक दोनों प्रगति के लिए बहुत अच्छा माना गया है कि मटीरियल प्रोग्रेस भी देता है और स्पिरिचुअल प्रोग्रेस भी देता है। अगर स्पिरिचुअल कॉम्बिनेशन कुंडली में अच्छे हैं तो वो व्यक्ति को आध्यात्मिक झुकाव भी पैदा करेगा। तो अगर कुंडली में अच्छे आध्यात्मिक योग बनते हैं तो ये योग विशेषकर जीवन में एक ना एक पड़ाव पे आपके एक एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस पैदा करता है, यानी कि अस्तित्व दुश्चिंता, कि व्यक्ति के भीतर एक ऐसी सोच पैदा करे, कोई भी घटनाक्रम उसे खड़ा कर सकते हैं ज़िंदगी के, कि वह अपने जीवन में अपने आप को तलाशे कि मैं खुद कौन हूँ, मेरा कोई अर्थ, उद्देश्य, लक्ष्य जीवन में है कि नहीं है, कि जीवन में खाली जन्म लिए, ये चीज़ें करी, पढ़ाई लिखाई, शादी ब्याह, करियर बनाया और कुछ चीज़ें कर करा के अपने जीवन को समाप्त कर दिया, यही जीवन है या इसके अतिरिक्त भी कुछ है? तो वो एक सत्य की खोज है, अपने आप की खोज है।
दर्शन की एक आकांक्षा है, मुमुक्षुत्व है, यानी डिजायर फॉर लिबरेशन, वो जो चीज़ें हैं वो सूर्य गुरु देने में पूर्ण तरह योग्य होते हैं, क्योंकि सूर्य क्या है आत्मा, गुरु क्या है ज्ञान और धर्म, तो वो दोनों ही अति उत्तम माने गए हैं आध्यात्मिक प्रगति के लिए, अगर अच्छे होके बैठे तो। ये हर बार नहीं होगा, पर ये अगर कुंडली में शुभ स्थिति में है, केतु वगैरह के साथ, शनि के साथ संबंध है, आठवें बारहवें नवें भाव में अच्छा योग बनाते हैं, नवांश में विंशांश में बहुत जो है अच्छे आध्यात्मिक योग बनाए हैं, तो जितने अच्छे होंगे उतना ज़्यादा यहाँ पे ये स्पिरिचुअल अवेयरनेस देते हैं, प्रोग्रेस देते हैं, विस्डम ज्ञान देते हैं, और ये ज्ञान और भक्ति योग के लिए बहुत अच्छे माने गए हैं। तो ज्ञान योग और भक्ति योग दोनों के लिए बहुत अच्छे हैं। मुमुक्षुत्व जो हमने बात कही उसकी गहरी उत्कंठा आकांक्षा पैदा कर देते हैं। इसके अलावा गुरुओं का सानिध्य प्राप्त होता है, तो आप खुद से जो सीखते हैं वो तो अलग बात है, गुरु का सानिध्य हो, अगर गुरु नहीं है तो दैवीय कृपा भी मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे मान लीजिए गुरु नहीं है तो प्रकृति यानी ईश्वर किसी न किसी रूप में आपके लिए रास्ते खुद पर खुद ज्ञान सीख सको, अपने भीतर समझ सको, उतार सको, उसके लिए रास्ते भी खड़े करते हैं। तो यहाँ पे ये बात रहती है कि it is a combination for having knowledge wisdom through gurus और थ्रू डिवाइन ग्रेस। तो वो कुंडली पे डिपेंड करता है। ये अति उत्तम महाविलक्षण कोटि का परिणाम है, इसीलिए हर कुंडली में आपको दिखाई नहीं देगा ये, पर इसकी संभावना है इसलिए आपको बता रहे हैं। इसके अलावा भाग्य की वृद्धि कर देता है, क्योंकि सूर्य क्या है, प्रकाश, हर चीज का विस्तार, और गुरु क्या है, भाग्य। और भाग्य का मतलब है कि व्यक्ति को जिंदगी में प्रकृति कितना दुख पैदा कर सकती है उसके जीवन में, उससे सुरक्षा पैदा हो, तो इसलिए ये एक प्रोटेक्शन का कॉम्बिनेशन भी माना गया है कि इसमें दैवीय कृपा जिसको कही जाए या भाग्य साथ देता है जिसको कहा जाए, जो भी समझ लो। तो यहाँ पे पॉइंट होता है कि भाई आप अपनी ज़िंदगी में कितना ज़्यादा दुख से बचे हुए हैं, कितनी ज़िंदगी में आपको चीज़ें मुहैया हैं जो आपको रोज़मर्रा के संघर्षों से जूझने से बचाती हैं, कि आप एक अच्छे खानदान अच्छे परिवार में पैदा हुए जो कि आपको रिसोर्सेज मुहैया करा सकता था, पैसा था उसके पास, आपको पढ़ाई लिखाई अपनी ज़िंदगी चलाने के लिए रोज़मर्रा में संघर्ष नहीं करना पड़ रहा है, इतनी कठिनाइयाँ नहीं है कि अभाव में, अत्यधिक अभाव में ज़िंदगी बिता रहे हो। तो यहाँ पे ये जो चीज़ है ये देखने मिलती है कि ढंग के परिवार में जन्म हो, बुनियादी ज़रूरतें प्राप्त होने के लिए चीज़ें, रिसोर्सेज, संसाधन उपलब्ध हों, बहुत ज़्यादा कठिनाइयाँ कि भाई खाने को चीज़ें नहीं मिलती, पहनने को कपड़े नहीं है, रहने घर नहीं है, रोज़मर्रा में छोटी छोटी चीज़ों के लिए भी घिसटना पड़ता है, संघर्ष करना पड़ता है, इन सबसे बचाता है वो। और कितने भी भयानक परिस्थितियाँ आ जाएं, कई बार ऐसा भी होता है कि जीवन में ऐसा मुकाम आ जाए कि आपको दूर दूर तक दिखाई ना दे कि आप क्या करेंगे, कि आप सब बर्बाद हो चुका है, नजर नहीं आ रहा कहाँ से होगा। पर अगर ये योग अच्छा है कुंडली में तो ये निश्चिंत रहिए कि वो रास्ते कहीं ना कहीं ऐसे बनेंगे जो आपकी कल्पना के परे हैं, होंगे जरूर और बचा देंगे। आपको भले ही लगे कि अब भैया गर्त में ही जाने वाले कुछ नहीं हो सकता, पर ये बचा देगा। किसी लिए गुरु की दृष्टि क्यों अच्छी मानी गई? क्योंकि उसके पास ये ताकत है कि किसी भी प्रकार के दुर्भाग्य से वो बचा सकता है। बाकी ग्रहों के पास ये हिम्मत और दम नहीं होती है, सिर्फ गुरु के पास होती है। तो यहाँ पे ये योग देखना जरूरी है। इस वजह इसमें ये सिर्फ मत समझ लेना कि ये गुरु योग सूर्य के साथ बन गया तो ये हर बार ऐसा होगा। वेरिएशन है और ये पॉसिबिलिटी है उसकी, ये आपको बता रहा हूँ। कुंडली में जितना बली है उतने ही अच्छे परिणाम बढ़, बढ़, बढ़ जाएंगे। हाँ, पर एक बात होती है कि ये दुर्भाग्य से व्यक्ति की रक्षा करता है सिर्फ एक कीमत पे, कि व्यक्ति के भीतर एक धार्मिक आचरण होना चाहिए। आप भगवान को मानने वाले हो या ना हो उससे फर्क नहीं पड़ता, हालांकि इसमें व्यक्ति होता है, पर आपके भीतर जो नैतिक मूल्य है, एक अच्छा एक व्यक्तित्व है, वो होना चाहिए। दया, करुणा, ये चीज़ें होनी चाहिए, अच्छी आदतें होनी चाहिए। अगर भ्रष्टाचार है, छल कपट, धूर्ता मक, धूर्तता है, मक्कारी है, द्वेष है, दूसरों का अहित करने के विचार हैं, तो कुछ नहीं होगा। तो यहाँ दुर्भाग्य ही होगा, सौभाग्य नहीं हो सकता। तो सूर्य गुरु जो है वो तभी प्रोटेक्शन देगा, सौभाग्य की वृद्धि करेगा जब ये आचरण हो उसके अंदर। इसके अलावा यहाँ पे जो है सूर्य पिता का ग्रह है, तो ये भी दिखाता है कि पिता का जिंदगी में आपके ऊपर बहुत प्रभाव होता है। तो पिता अहम भूमिका निभा सकते हैं पर्सनालिटी को शेप करने में। व्यक्ति अपने, एक होता है ना, you look up to your father, कि भाई पिता से आप सीखते हैं और उनको आइडल मान करके आप ज़िंदगी में आगे बढ़ते हैं, वो चीज़ें देखने मिलती है। पिता ज़िंदगी में अच्छे मुकाम पे भी हो सकते हैं, किसी गवर्नमेंट या सीनियर पोजीशंस पे काम करते हों, वो भी देखा जा सकता है। तो ये चीज़ है। गुरु बच्चों का ग्रह है, तो ये एक अच्छी हेल्थ, स्वस्थ संतान हो और एक अच्छा जो इंसान बन सके भविष्य में, वैसी संतान हो, उसको देने के लिए भी अच्छा माना गया। इसके लिए बाकी योग देखे पांचवें नौवें भाव की स्थिति कैसी है, पर संतान होने के लिए और अच्छी और आ, स्वस्थ संतान होने के लिए बहुत आ, अच्छा योग माना गया है। और जीवन में ये नाम, यश, प्रसिद्धि, सफलता, सौभाग्य और प्रतिष्ठा, संपन्नता, यश, ऐश्वर्य और एक जिंदगी में अपनी विरासत छोड़ के जाएं कि लीगेसी जिसको कहते हैं, उसके लिए ये योग बहुत उत्तम है। तो यहाँ पे हमने बात करी कि सूर्य गुरु कितना बेहतरीन काम कर सकता है। अब बात करते हैं कि ख़राब हो जाए तो क्या होगा। तो ख़राब हो जाए से अर्थ है कि इसमें लग्नेश सूर्य, लग्नेश चंद्रमा और नवम भाव कहीं ना कहीं ख़राब है और सूर्य गुरु जिस भी राशि में बैठे, पर इसमें कहीं ना कहीं जो है नकारात्मक पक्ष क्या आते हैं। तो पहला इसमें पा, पार्ट ये आएगा कि यहाँ पे, और ये दो भावों में जहाँ पे ये थोड़ा सा डिफिकल्ट माना जाता है वो छठे सातवें भाव। छठे सातवें भाव में सूर्य गुरु अगर इकट्ठे हैं तो कोई बहुत अच्छा योग नहीं माना जाएगा, उसके बाद ताकत की कमी होगी। इसके अलावा बात ये रहेगी कि यहाँ पे ये खराब जो परिणाम होता है उसमें क्या होता है कि ये व्यक्ति के भीतर अब नकारात्मक अहंकार पैदा करता है। तो नकारात्मक अहंकार भी ऐसा जो सत्व का और रजस का अहंकार लिए हुए है। तो इसका अर्थ ये रहता है कि जैसे व्यक्ति को अपने शील पर, शील यानी कि अपनी अच्छे आचरण पर ही अहंकार हो जाए, तो एक मैं बहुत लोगों से श्रेष्ठ हूँ, मॉरली सुपीरियर हूँ, मेरी सोच विचारधारा, मेरी कुलीनता, मेरे जो एक आदर्श हैं वो बहुत उच्च और उत्तम कोटि के हैं, बाकी लोग मुझसे इंफीरियर हैं या मेरे जो आदर्श उसूल या मान्यताएं हैं उनसे उनकी मान्यताएं नीचे हैं। ये जो खराब स्वभाव है या भाव है ये सूर्य गुरु खराब होने पे देते हैं। और इसमें एक चीज़ ज़रूर होगी, अगर ये खड़ा हो रहा है कहीं ना कहीं तो ये पक्की बात है, गारंटी होगा कि कुंडली में बुध की स्थिति अच्छी नहीं है, क्योंकि बुध होता है बुद्धि, लॉजिक, रीजन, रैशनैलिटी। गुरु बिलीफ सिस्टम है, विस्डम है, पर बिलीफ सिस्टम और विस्डम तब तक ढंग के नहीं हो सकते जब तक उसके पीछे लॉजिक ना हो, तर्क ना हो, बुद्धि ना हो। अगर बुद्धि है ही नहीं तो वो बस जो किसी ने बता दिया, सिखा दिया बचपन से, आप उसी को अंधों की तरह मानते चले जाएंगे और उसमें अपनी कोई बुद्धि लगानी नहीं आपको। तो प्रॉब्लम यह होती है कि यहाँ पे व्यक्ति रिजिड बन जाता है कि उसे लगता है कि जो उसकी सोच है वही सर्वश्रेष्ठ है, जो उसका देखने का नजरिया है वो सर्वोत्तम है, बाकी लोग उससे नीचे हैं, कम ज्ञान रखते हैं और ज़्यादा उनके पास बुद्धि नहीं। तो यहाँ रिजिड फैनेटिक लोग, ये आपको हर धर्म में लोग मिलेंगे, कोई भी धर्म के हों, जो लोग भी रिलीजियसली फैनेटिक हैं, एक चीज़ को पकड़ के उसी को लेकर के जो है सोचते हैं कि नहीं ये मेरे को जो है ये सुपीरियोरिटी देती है। तो वो जो एक पार्ट है कि मैं अपने हिंदू होने पे ही गर्व करने लग जाऊं, मुझे इस बात का धेला परा भी नहीं कि हिंदू होना क्या होता है। तो यहाँ पे प्रॉब्लम ये होती है कि यहाँ पे हम अपने जो आइडेंटिटीज हमको दुनिया ने दी हैं उस पर घमंड करने लग जाएं। तो कुछ भी हो सकता है कि आप किसी भी देश के हैं कि भाई मैं अमेरिकन हूँ, मुझे इंडियन हूँ, मुझे इस पर घमंड है, या फिर मैं किसी हिंदू हूँ, मुसलमान हूँ या कोई क्रिश्चियन हूँ, मुझे इस पर घमंड है, या फिर मुझे मैं किसी फलाने जाति या परिवार में पैदा हुआ, मेरे पिताजी दादाजी लोग ये थे, मुझे इस पर अहंकार हो चुका है। तो ये जो एक पार्ट है रिजिडिटी, फैनेटिसिज्म, बिगटरी, हाँ, ये देखने मिलता है। इससे ये भी देखा जा सकता है कि जो व्यक्ति अत्यधिक पाखंडी है, दुनिया के सामने वो पेश करेंगे कि बहुत उनके सुपीरियर आई जो है आइडियल्स हैं, मॉरल्स हैं, वैल्यूज़ हैं, पर्सनल लाइफ में उन्हें एक परसेंट भी फॉलो नहीं करना। तो यहाँ पे दो मुहापन, दोगलापन और पाखंडी स्वभाव सूर्य गुरु देते, राहु वगैरह के साथ होंगे तो ज़्यादा होगा, नवा भाव खराब होगा ज़्यादा होगा। तो यहाँ पे ये बात भी आती है अगर खराब होके बैठ रहे हैं। जजमेंटल अप्रोच बहुत देते हैं, हर बात पे व्यक्ति जज करता रहता है कि नहीं। और जजमेंट में एक चीज़ होती है, जजमेंट में आप क्यों जज करते हैं, ये जज करते हुए कि नहीं मैं देखो इससे ऊपर हूं, अपने आप का ही सेल्फ वैलिडेशन कर रहा होता है आदमी। इसमें बायस्ड अप्रोच है, हेट्रेड है।
Moral, racial, cultural, religious, caste superiority कुछ भी ले लो, वो देखने मिलती है। और अहंकार सात्विक अहंकार भी हो सकता है, नार्सिसिज्म भी दे सकता है ये कि बिल्कुल ही ईगोमेनिया जिसे कहें वो भी दे सकता है। आ, पर ये तो सात्विक अहंकार हो गया कि मैं, अच्छा ये भी हो सकता है कि हम बहुत पूजा पाठ वाले व्यक्ति, हमें अपनी भक्ति और भगवान के प्रति आस्था पर ही घमंड हो गया है, क्या बाकी लोग तो देखो ये कुछ नहीं करते, हम बहुत कुलीन, बहुत ही बड़े भक्त हैं, ये भी बेवकूफ़ी है, तो ये भी सूर्य गुरु देते हैं। इसके अलावा यदि खराब हो तो इसके अतिरिक्त क्या होता है, बेवजह की एक्सपेक्टेशंस कि मैंने किसी के लिए कुछ किया तो बदले में वो ही ट्रीटमेंट हमको भी मिले और न मिले तो व्यक्ति आहत हो, और ये बड़ा कॉमन है, तो पर सूर्य गुरु में ज़्यादा हो जाता है। तो यहाँ पे हाई फॉल्स होप्स है, हाई एक्सपेक्टेशन है, कूप मंडूक मानसिकता है, लॉजिक का इस्तेमाल कुछ नहीं है, ब्लाइंड स्टूपिड बिलीफ्स पे ही व्यक्ति चल रहा है। ये कहाँ लिखा है कि किसी के लिए आप कुछ कर रहे हैं तो बदले में वैसा ही अपेक्षा रखिए, कहीं नहीं। पर व्यक्ति इसे एक प्री कंसीव्ड नोशन लेकर के मान बैठता है कि नहीं होना चाहिए, बाद में जो है चीज़ें जब नहीं होती तो व्यक्ति को द्वेष पैदा करता है। तो द्वेष का अर्थ यह है ग्रजेस पैदा होंगी इसमें। इसके अलावा दूसरों में फॉल्ट फाइंडिंग की आदत, कमी ढूंढना, और शनि वगैरह तो ज़्यादा हो जाएगा, ख़राब होके बैठे हैं तो अपने भीतर इंट्रोस्पेक्शन करने की बजाय सामने में कमी ढूंढ करके अपने आप को ये बताना कि देखो हम इससे ऊपर हैं, ये होता है निगेटिव रीअफर्मेशन ऑफ पर्सनालिटी देखने मिलता है। इसके अलावा डिनायल में जिंदा है, कोई व्यक्ति सही बता भी दे तो भी समझ में कुछ नहीं आएगा, क्योंकि आप अपने दिमाग में अपनी ओपिनियन इतनी गहरी बना चुके हैं कि आपको लगता है कि आप ही ठीक हैं, बाकी दुनिया बकवास, ये चीज़ आती है। इसके अलावा गॉड फियरिंग तो बना देगा, रिलीजियस बना देगा, भगवान से डरने वाला स्वभाव दे देगा, आध्यात्मिक बिल्कुल नहीं होगा। विरक्ति वैराग्य कुछ नहीं होते, भौतिक आकांक्षाएं सी, सी सुपीरियर लेवल की होती हैं और होती वही है, मान पद प्रतिष्ठा पद, ये पावर अथॉरिटी वाली ही, वो चाहे आप घर में ढूंढें चाहे आ, समाज में ढूंढें, ढूंढते हैं। तो यहाँ पे विरक्ति वैराग्य अंतरअवलोकन ज्ञान के प्रति बढ़ना, ये सब कुछ नहीं है। जो एक रिलीजियस ट्रेडिशंस थे वो ही चीज़ को लेकर के धार्मिक स्वभाव तो बन जाता है डरने वाला, और उसमें आध्यात्मिकता कुछ नहीं होती। फिर ये पावर अथॉरिटी अगर मिल भी जाए तो ऐसे लोग जो अपने अधिकारों का गलत प्रयोग करते हैं, अब्यूज ऑफ पावर है, भ्रष्टाचार है, देख सकते हैं। और भ्रष्टाचार भी चोरी छुपे, वैसे तो भी चोरी छुपे करते हैं, बट इन द सेंस ऐसा जिसमें दो मुहापन है कि व्यक्ति पीछ-, पीछे कर भी रहे हैं सारी ये जो है भ्रष्ट गतिविधियां, और सामने अपने आप को बहुत ही साफ चरित्र और ऊंचे आदर्शों वाला व्यक्ति पोर्ट्रे करते हैं। ये जो है सूर्य गुरु का खराब पक्ष है। इसके अलावा यदि अशुभ योग है कुंडली में कि दसवें भाव या करियर को लेके, तो जो भी जीवन में चीज़ें हासिल होंगी ये एक मुख एक पड़ाव तक आपको दे देगा चीज़ें, बट वो छीन लेता है बाद में। और इसमें शनि वगैरह का प्रभाव होगा तो ये पक्का हो जाएगा कि loss of power, status, name, reputation, career instability आती है एक मुकाम पर, और उसमें ये गुण यदि रहेंगे जो निगेटिव पर्सनालिटी ट्रेट सभी कही गई तभी ये होगा, अन्यथा नहीं होता है। इसके अलावा पिता को या पिता से समस्याएं हो सकती हैं, बच्चों से या बच्चों को समस्याएं हो सकती हैं, अधिकारी लोग जो है बॉसेज आपके, उनके साथ कोई परेशानियां देखने मिल सकती हैं यदि अच्छे ना हो। टीचर्स या गुरु जो हैं वो या तो मिलते नहीं, मिलते हैं तो उनके साथ कुछ संबंध अच्छे नहीं बनते, ऐसा स्वास्थ्य को लेकर ख़राब कर सकता है, कई हेल्थ इश्यूज हो सकते हैं। मेन तो कार्डियोवैस्कुलर हार्ट प्रॉब्लम्स हर प्रकार के, A to Z cardiovascular health issues हर प्रकार के, लीवर प्रॉब्लम्स हर प्रकार के, गॉल ब्लैडर इश्यूज दे सकता है, मोटापा, ओबेसिटी, कोलेस्ट्रॉल पक्का देता है अगर ख़राब होके बैठा है, डाइजेस्टिव इश्यूज है, थायराइड प्रॉब्लम्स है, ये इश्यूज जो है ज़्यादा देखने मिलते हैं। तो ये सूर्य गुरु के ख़राब लक्षण हैं। पर यदि आप किसी प्रकार के अशुभ परिणामों को देखते आए अपनी ज़िंदगी में, तो इसके ऊपर मैंने जो है सूर्य गुरु को बेहतर करने के क्या उपाय होते हैं उनके ऊपर दो वीडियोस बनाए हैं, आप उनको देख सकते हैं, उनके लिंक ऊपर कार्ड सेक्शन में दिखाए जा रहे हैं, डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। आपसे आग्रह है उनको देखें। ज्योतिषीय और वास्तविक उपायों की उसमें चर्चा की गई है डिटेल में, दोनों को फॉलो करें ताकि कोई भी प्रॉब्लम्स अगर फेस करते हैं तो इंप्रूवमेंट दिखाई पड़ेगा आपको। तो आज के लिए बस इतना ही। सूर्य गुरु किस प्रकार के परिणाम देते हैं हमने ये चर्चा की। यदि आप मेरे इस चैनल पर नए हैं, नीचे दिए सब्सक्राइब बटन पर सब्सक्राइब कीजिए। ज़्यादा जानकारी फेसबुक पोस्ट और रील्स के लिए आप मेरे इंस्टाग्राम, Facebook page, website से जुड़ सकते हैं। इन सबके लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अन्यथा हम आपसे अगली वीडियो फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए आज्ञा दें। नमस्कार, धन्यवाद।